ऐसे इंट्रोज नहीं करता लेकिन मैं इस समय सेक्ड़ो फीट नीचे गुफा में उतर रहा हूँ जो प्रिधवी में 5 किलो मीटर से ज्यादा गहरी है चाहे हमें ये बसंद हो या ना हो जैसे ही मैं और मेरे दोस्त जमीन को छुएंगे हम यहां भसे रहेंगे अगले साथ दिनों तक मैंने शायद कभी कुछ इतना खतरनाक नहीं किया होगा सबसे पहली चीज हमें वहां से दूर जाना होगा जहां से हम नीचे आये थे क्यों? अगर तूफान आया तो ये जगह बार की चपेट में आ सकती है समुत्र की तरह भर सकती है और हमें डुबो भी सकती है इसलिए हम बेस कैम्प गुफा में आगे लगाने वाले हैं ये काफी अजीब है यहां की दुनिया तो अलग है दोस्ट इस गुफा की एंट्रेंस भले ही सुन्दर है लेकिन दिखावट पर नहीं जाना चाहिए हम सब ये जानते नहीं थे लेकिन अगले साथ दिन हमारी जिंदगी का सबसे मुश्कल सबय होने वाला था ये बहुत बुरा आइडिया था ठीक है कुछ घंटों में अंधेरा हो जाएगा बाकी समय अपनी सप्लाइज को जुटाने में लगा दिया इनमें हर बैक का वजन 36 किलो है और जैसा कि आप फुटेज में देख सकते हैं हमने लगभग 4 घंटे बिताएग इसे पार करना बहुत मुश्किल है हम ये सब हमारे बेस कैम तक ले जा रहे हैं ठीक है हमने यहां कुछ लाइटे जला रखी है हमारे सप्लाइज वाइनली हमारे बेस कैम तक आ गए और अगर तुम कैमरा उधर घुमाओगे तो आपको दिखेगा वहां कितना अंधेरा है इसमें पूरा दिन लग गया और इसलिए हमने कैम्पिंग के लिए कम से कम तयारी की है हमने कुछ रसिया लटकाने के लिए होल्स किये इन्हें पकड़ो, खुद को उपर खीचो लगता है यह बिस्तर को संभालने के लिए सही होगी और हमारे सवाइवल गाइड जोल की बदद से हमने बिस्तर लटका दिये यह पतली सी रस्ती मेरे बिस्तर को संभालेगी रात का खाना खाया और जोरदार ठंट के लिए तयार हो गये सच कहूं तो मैंने जितना सोचा था यह बिस्तर उससे कहीं ज्यादा कमफिटबल है यह गुफा 2.5 किलोमेटर गहरी है और हम अभी इसके एंट्रेंस पर ही कैंपिंग कर रहे है कल हमें काफी कुछ एक्स्प्लोर करना है तुम लोगों की नीन कैसी रही? बुरी तरह है मैं नहीं सोया बहुत ही उल्जन भरा महाल है गुफा की उपर इसे लगातार पानी टपक रहा है हमने अपने ऊपर एक टार्प डाला लेकिन फिर भी पानी हमारे बिस्तरों में आ रहा है मैं एक आइडिया दू चलो अपनी कैम को और बहतर बनाते है हमें इन टाप्स को जोड़ देना चाहिए ताकि यहां सोते वर्थ हम सूखे रहें मैं सिर्फ एक यूट्यूबर नहीं हूँ ठीक है मेरा बिस्तर यहां तक निकलता है कई कोई मजाक है मैं अभी अपने बिस्तर से निकला था यार और हमें उस समय समझ नहीं आया लेकिन ये गढ़्धा लगभग 40 फीट गहरा है तो जब शौन और मैंने सूपर टाप पर काम करना शुरू किया मैक और काल ये देखने गए कि ये गढठा कितना खतरनाक है वहां उपर मेरा बिस्तर देख सकते हो मैं वही सोया था अब ये देखो क्यूंकि यहां सब कुछ एक जैसा दिखता है और गुफा में हमें ट्रैक करना शायद काफी मुश्किल होगा इसलिए इस मैप पर आप देख सकते हैं कि हमारा बेस कहा है और वो कितनी फूर जा रहा है ठीक है मैं एककल हो ना हूँ ओ ये पागल बन है जब तक बॉइज एक्स्प्लोर कर रहे हैं मुझे और शॉन को कैंप पर काम करना पड़ रहा है यहां ये स्लीपिंग बाग क्यू पढ़ा है इसमें टॉयलेट जैसी पद्बू आ रही थी लेसन नमबर व़न किराय के स्लीपिंग बागस मत लेना हमने स्लीपिंग बाग स्लाइप पर के लिए पहुच गए हमें इस वक्त क्यांप पर काम करना चाहिए हम बस यह दिखाना चाहते थे कि कि इंदी फार कर पाओगे लेकिन इन दुनों को नहीं पता था कि यह नदी पूरे गुफा में पहली हुई है जिसका मत्तब है कि हमें इसमें पुछ समय बिताना पड़ेगा लो आगए है केदों की खाना बन चुका है हां बन चुका है सही कहां एक नया घर है ना लेट्स गो अब हमारे पास एक चछत है मानना पड़ेगा तुम लोग ने कमाल कर दिया और हमने फार पिट को इस चोटी सी गुफा में रखा है तो क्या कहते हो गरम है काफी कोजी यह च पत्थर का तॉयलेट पत्थर का टॉयलेट वो देगा नने कहा था ना और एक सूखी रात की नींद के बाद हमने जोल हमारे सुवाइवल एक्सपर्ट को मदद के लिए बुलाया ताकि हम गुफा के अंत तक पहुँच सके जलो देखते हैं गुफा के कितनी गहराई तक प नहीं देखा हम गुफा की गहराई में जा रहे हैं ठीक है दोस्तों अपने पेट अंदर कर लो यह मामला टाइट होने वाला है मुझे नहीं लिगता मैं इसमें फिट हो पाऊंगा गुफा की खोच का दिल्चस्प हिस्सा यह है कि आप पत्थरों की दरारों में मुश्किल से पाते हो ओ माइको यह चाहिए बहुत कम है और कभी कभी आप एक बड़े से चेमबर में होते हो इतना बड़ा कि हम इसे देखने के लिए यह ना पड़ा अप अब मैं देख पा रहा हूं मजा आ गया यह कितनी चमकदार है यह देखो तो यह कितना शांदार है या प्रॉश यहां पकड़ने के लिए एक हैंडल है और फिर तुम आसानी से अपने पैर को यहां रख सकते हो इस तरह है परफेक्ट जोल सबसे अच्छा केव गाइड अब तक सब जिंदा है ठीक है दोस्तों तो यहां से चीज़े दिलजस्प हो जाती है क्या यह क्या है तो अब से वेट थर्मिया से बचा जा सकता है हम यह क्यों कर रहे हैं यह जिंदगी में एक ही बार करने मिलेगा तुम मर जाते हो समझे गुफा के अंद तक पहुचने के लिए हमें इस नदी में कूटना होगा और पथरों के बीच से होकर तेजी से भैती नदी को पार करना होगा और जिमी मैं चाहता हूँ कि तुम पानी से बाहर निकले इसको करना पागल पन है यह कितना थंड़ है क्योंकि जब आप पूरी तरह से ठंडे पानी में दूबे होते हो तो पत्थरों को पकड़ना बेहत मुश्किल हो जाता है तो पागल पन था मैं चाल चलो मुझे ठर लग तुम कर सकते हो चारी रखो देखो यह कितना मुश्किल है हाला कि यह बड़ा मुश्किल था पर आगे आने वाली मुश्किलों के सामने यह कुछ नहीं हमने कर दिया के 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 बॉय हम 10% काम पूरा कर चुके हैं जिसका मतलब है कि यह बस एडवेंचर की शुरबात है औ हमें दावे के साथ क्या सकता हूं वो गीले पत्र में ही सोचा है हमें जल्दी चलना चाहिए क्योंकि अब हमारे शरीर गीले हो चुके हैं इसलिए तापान तेजी से गिरने वाला है यह इतना मुश्किल क्यूं है सबसे बुरी बात यह है कि हम जितना इस तरफ आगे बढ़ रहे हैं हमें उतना ही वापस अपने क्याम तक जाना होगा हमारा अगला अब्स्टिकल पानी से बाहर हो सकता है पर इसका मतलब यह नहीं कि वो आसान होगा क्या यह मकडी का जाल है पर यह मकडी है ही नहीं इसका मतलब वो हमपर हो सकती है तुमारे उपर उपर है मुझे इन से नफ्रत है यह गुपा एक मिस्टर वीस्ट वीडियो की तरह है जितना आगे बढ़ते हो उतना मुश्किल होता है सच के हूँ तो अगर हमारे पास जोल नहीं हो सकते फिर भी मैं आस एहमत हूँ जो भी हो हमें इनकी बात माननी होगी हमने फिल्म बनाने और फ्लेर के साथ खेलने में बहुत समय बरबाद कर दिया इस हब तक कि हमें अभी रिस्टार्ट करना होगा और इस मिशिन को कल फिर से शुरू करना होगा शॉन हम वापस आगे जब हम नहीं थे तब तुमने क्या किया उमीद है कि आप कोई किला नहीं होगा मुझे नहीं पता था तुमने लाइट्स पैक की यह शांदार है ना अफसोस है कि आज हम सिर्फ 20 परसंट गुफा ही पार कर पाए लेकिन भरोस्दा रखना कि हम किसी न और बुरी रात के बाद अगली सुभा हमारे दिमाग में बस एक ही चीज थी एक गर्म शावर मिल जाए तो अभी मेरी जान बच सकती है हाँ शावर लेना सच में शांदार होगा मैंने शावर नहीं लिया है तीन चार दिनों से जैसा कि आप सोच सकते हैं गुफा के अंदर जब तुम्हारे पास ड्रोन हो तो है ड्रायर की क्या जरूरत और सूखने के बाद हम अपने आगे की प्लानिंग के लिए जोल के साथ बैठे ये क्या है जोल ये गुफा का मैप है पिशली बार हमें तेज बहाव की वज़े से रोखना पड़ा था लेकिन बारिश धीमी हो को हमारा सप्राइज हो गया तो मैं लगता है हम यह कर पाएंगे वो नहीं यह सब अभी मत सोचो हम कर सकते हैं कल की तरह से प्लानिंग करने के बाद हमने अराम किया और अपनी एनरजी वाफस पाने के लिए फीस्टिबिल स्मोर्स बनाएं सब लोग चीर्स ओ जोल अपना पहला फीस्टिबिल स्मोर्स खाने वाला है तो हमने जितना हो सके सोने की कोशिश की और कल की एडवेंचर यानी गुफा के अंद तक जाने की तयारी की हम अपने जीवन के सबसे खतरनाक जर्णी पर जा रहे हैं तीसरे दिन के एक्सपीरियेंस और फिल्मिंग पर कम ध्या और अपने सवाइवल के चांसिस को बढ़ाने के लिए हम जोल के साथ एक और सवाइवल एक्सपर्ट को भी लाएं तीसरे दिन हमें यहीं पर रुपना पड़ा था अब हम कैसा कर रहे हैं हम बहुत बैतर कर रहे हैं हमारे पीछे पूरी तरह से अंधेरा है हम कहां जाए य यहां कितना अंधेरा है अब कोई बेश नहीं है मेरे पैर जमीन से बहुत उपर है क्योंकि हम जमीन तक नहीं पहुच पा रहे है इसका मतलब यह है कि अगर हमने अभी जाने दिया तो हम सीधे पानी के धार में बह जाएंगे जोल अब हम क्या करें अपना हाथ यहाँ पर सबसे खतरनाक चैलेंज होगा हम गुफा के पहले से कहीं ज्यादा गहराई में है और अब हम हमारे पहले आपस्टिकल के करीब पहुचने वाले हैं असल में पानी बार बार घूम रहा है तो अगर तुम इसमें गिरते हो तो यह तुम्हें नीचे ले जाएगा और वहीं र तुम अंदाजा लगा सकते हो कि यह नदी कितनी ताकत वर है इसने पूरा गुफा बनाया है और हम गुफा जितने ताकत वर नहीं है तो मुश्किल से इंसान जितना ताकत वर हूँ हमारी खुशकिस्मती है कि इस एटवेंचर को काल लीड नहीं कर रहा बल्कि हमारे पास जो अवेंजर्स से कम नहीं और ये थाबिद करने के लिए कि वो कितना बड़ा एक्सपर्ट है उसने हम पर फ्लेक्स करने के लिए एक चटान से कूट कर दिखाया ओ माइ गॉड तुम पागल हो कौन है जो थोड़ा पागल है कोई तो है जो करना चाहता होगा मैं पागल हूँ ये मत कहना कि तुम्हें भी ये करना है क्या बोल रहे हो मैं अभी कर रहा हूँ दोस्त चलो जो गुड लख मैक जिमी ने मुझसे अब तक जो भी करवाया उसके सामने ये कुछ भी नहीं है क्या तु भी ये करोगे नहीं आगे बढ़ते हैं वरना आम आखिर तक नहीं पहुचेंगे हमेशा हम पानी के बहाब के उल्टा ही क्यो जाते हैं मैं शायद इसमें बहर जाओं मुझे शायद हार ही मानने नी चाहिए पानी के नीचे नुकीले पत्थर है तुम उन्हें देख नहीं सकते तो संभल कर चलना ओ माइगाड पानी और गहरा हो रहा है मैं नहीं कर सकता मुझे पैर किसी चीज़ पर रखने होंगे और अगर नुकीले पत्थर काफी नहीं थे तो हमारे हर कदम के साथ ब्रो मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है यह डरावना है यह गुफा और भी अंधेरी टाइट और खतरनाक हो गई जिससे हमने सोचना शुरू कर दिया क्या हम सच में फिनिश लाइन तक पहुच पाएंगे यह गुफा बोर भी मुश्किल होने वाला है और मुझे आप सबको कुछ दिखाना है जोल मुझे तुमारा बैग में अब तक क्या था नहीं मुझे इसके बारे में नहीं बता ब्रैंड न्यू मिस्टर बीस्ट लाब स्वर्म में इमानदारी से कहूँगा जैसा कि आप दे आपको हमारे नए टॉइस के बारे में बताऊंगा मिस्टर बीस्ट लाब स्वर्म ये कलेक्टिबल टॉइस है जिसमें 120 से ज्यादा यूनीक कैरेक्टर है जिन्हें आप कलेक्ट कर सकते हैं और कूल बात है कि पता करने के लिए कि आपको कौन सा कैरेक्टर मिला है आप इस मुझे लगता है इतना काफी होगा ना मुझे लगता है इतना काफी है फिर आप पानी को बाहर निकालोगे जोल ये तुम करो और फिर पानी से निकलेंगे वो दो स्वर्म्स जो आपको मिले हैं ये सबसे रेर वाला है हाईपर क्रो मैंने ये सिर्फ हजार बनाए है जोल य मुझे काम में लेंगे काफी अच्छा सवाल है Mr. Beast के Lab Toys अब दुनिया भर में हर जगह अवेलेबल हैं जहां से आप खिलॉने करीदे हैं यह रिलीज हो चुके हैं अभी खरीदिये और गुफा में और भी कठिन सफर के बाद हम आखिरकार Glow Worm Chamber तक पहुंच ही गए हमारी मह से बनती है यह तो Milky Way Galaxy जैसा लग रहा है वाव इस पल ने और इस व्यू ने सच में हमारे ट्रेक को साटिस्फाइंग बना दिया है Glow Worms तक पहुचना वागई ट्रिप के लायक था लेकिन हमारा सफर अभी खत्न नहीं हुआ था क्यूंकि हमें एक बेस कैम तक वापस जाना था लेकिन सच में ये पूरा ट्रिप बहुत लंबा चला वापस पहुचने से पहले हमारा चटा दिन शुरू हो गया था शान शान कैसे हो दोस्तों मुझे तुम सब की चिंता हो रही थी हमारे पास आग के पास बैट कर खुद को गरम करने और कुछ खाना खाने की एनर्जी पची थी ये बहुत ही रोमांचक दिन था मैं आप सब से कल मिलता हूं या फिर शाद आज ही आज छटा दिन है हो सकता है मुझे नहीं पता इतनी लंबी और ठका देने वाली ट्रिप के बाद भी मैं कुछ भी कर लूँ लेकिन मुझे सोने में बहुत प्रॉबलम हो रही थी मैंने साथ दिन एकांथ में बिताए साथ दिन जिन्दा दफन होकर बिताए और साथ दिन एक राफ्ट पर और सच कहूं तो मुझे लगता है यह उन सबसे ज्यादा मुश्किल है तुम हमेशा गीले और ठंडे रहते हो मेरा शरीर बार-बार इन कठोर पथरों से टक्रा रह नाइन्टी परसेंट समय यह गुफा बस खतरनाक ही होती है लेकन सच कहूं तो जिमी यो काल मुझे देख सिकते हो यह दुनिया की सबसे तेज स्टॉच है इस गुफा में कुछ मस्दार पल थी थे तीन सो फीट नीचे रैपिड्स को पार करना हम सब का मिलकर बिस्तरों मे हसना सारी मुश्किले इसके लायक है जब आप अच्छे लोग उनके साथ होते हो वेल जैसी आवाजे निकालें यह गीली धंडी पत्थरों से भरी हुई मुश्किल गुफा हमारी जिन्देगी का सबसे खूबसूरत सफर बन जाता है हम तब तक नहीं जा सकते जब तक सब कुछ साफ नहीं हो जाता और सब कुछ से मेरा मतलब है सब कुछ चलो यहां से डिकलते हैं और गुफा के शुरुवात में वापस पहुचने के बाद भार की दुनिया कितनी अच्छी लग रही है हमारे पास जोल के लिए एक और सप्राइज था जाने से पहले जोल तुम्हें थैंक यू कहने के लिए हम तुम्हें पचास हजार न्यूजिलेंड डॉलर्स दे रहे हैं तो ये हर इंसान के लिए दस हजार है जने तुमने जिन्दा रखा जलो चलते हैं जोल अब ये सब निटा लिया है तो चलते हैं साथ लंबे दिनों के बाद हम आखिरकार घर जा रहे हैं